स्वागत है आपका हमारे चैनल tech study पर। आज इसमें हम employability स्किल का सेमेस्टर वन 2018 का एग्जाम पेपर सॉल्व करने वाले हैं। इससे पहले employability स्किल सब्जेक्ट के ऊपर 19 वीडियो इस चैनल पे बन चुके हैं, जिसको आप इस वीडियो के लास्ट में चैनल की playlist का लिंक मैं दे दूंगा, उस पर जाकर देख सकते हैं। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आगे बढ़ते हैं। अभी क्वेश्चन नंबर वन है, देखिए निम्नलिखित में से कौन से इनपुट डिवाइस का उपयोग कंप्यूटर गेमिंग खेलने के लिए किया जाता है। चार ऑप्शन है, स्कैनर, हल्का पेन, जॉय छड़ी, डिजिटल कैमरा। तो जो जॉय छड़ी यानी जॉय स्टिक है, इसका हम कंप्यूटर में as a input device use करते हैं जब हम गेम खेलते हैं। तो राइट आंसर है आपका जॉय छड़ी यानी जॉय स्टिक। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग दृश्यों को कैप्चर तथा स्टोर करने के लिए किया जाता है जब आप एक पहाड़ी स्टेशन विजिट विजिट करने जाते हैं। CPU, photo scanner, hand hold scanner, digital camera. तो आपका राइट आंसर यहाँ पे डिजिटल कैमरा। आप डिजिटल कैमरा लेके जाते हैं जब आप कहीं विजिट करने जाते हैं, कहीं टूर पे जाते हैं फोटोज़ को कैप्चर करने के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक स्पेस का उपयोग कैड और कैम एप्लीकेशन के लिए किया जाता है। Printer, scanner, barcode reader, plotter. तो जो कैड और कैम एप्लीकेशन में हम यूज करते हैं वो होता है हमारा प्लॉटर। क्वेश्चन नंबर फोर है, दो प्रचलित पॉइंटिंग डिवाइसेस हैं यानी डिवाइसें हैं। पॉइंटिंग डिवाइस इसमें से कौन कौन सा है? चार ऑप्शन है, एम आई सी आर और ओ सी आर, हल्का पेन और जॉय छड़ी, माउस और जॉय छड़ी, माउस और डिजिटल कैमरा। तो आपका माउस और जॉय स्टिक, ये दोनों आपकी पॉइंटिंग डिवाइसेस हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, eight bits is equal to कितना बाइट? तो एट बिट में आपका एक बाइट होता है, राइट आंसर आपका एक बाइट। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बाहरी मेमोरी या स्पेस अस्थायी स्टोरेज का एक फॉर्म है। द्वितीय मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी, आंतरिक मेमोरी, रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो राइट आंसर आपका द्वितीय मेमोरी। बाहरी मेमोरी जो होती है उसको हम सेकेंडरी मेमोरी या द्वितीय मेमोरी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जी यू आई का मतलब होता है। तो जी यू आई का फुल फॉर्म होता है आपका graphical user interface. Right answer आपका गा, graphical user interface. Question number eight है, एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन तक फाइल या फोल्डर को मूव करने के लिए स्पेस विकल्प का उपयोग करते हैं। तो जब भी हमको फाइल या फोल्डर को मूव करना होता है एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पर, हम क्या करते हैं, उसको कट करके पेस्ट कर देते हैं। तो यानी कट एवं पेस्ट आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, देखिए स्पेस उपलब्ध कमांडों की एक सूची है, window explorer, desktop, menu, icon. तो जो मीनू होता है ये आपका कमांड की एक सूची होती है। क्वेश्चन नंबर टेन, विभिन्न प्रकार के इंडेंटेशन हैं, बाएं एवं दाएं, पहली पंक्ति और दाएं, बाएं और पहली पंक्ति, बाएं पहली पंक्ति और दाएं। तो राइट आंसर है आपका बाएं यानी लेफ्ट, फर्स्ट रो एंड दाएं यानी राइट, ये आपका इंडेंटेशन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका, अंतिम प्रिंट आउट अंतिम प्रिंटआउट लेने के पहले लिया जाता है। प्रिंटआउट में कैसा प्रतीत होगा देखने के लिए आप वर्कशीट के स्पेस को देख सकते हैं। Print sample, page setup, print preview, इनमें से कोई नहीं। तो हम क्या देखते हैं? प्रिंट प्रीव्यू, कि हमारा जो प्रिंटआउट आएगा वो कैसे दिखेगा, इसके लिए हम प्रिंट प्रीव्यू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ब्रॉडबैंड रेफर करता है डाटा ट्रांसफ़र की गति, डाटा ट्रांसफ़र की मात्रा, दोनों का और खा, इनमें से कोई नहीं। तो जो ब्रॉडबैंड है आपका वो डाटा ट्रांसफ़र की गति को रेफर करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बीसीसी विकल्प का उपयोग स्पेस को ईमेल की एक कॉपी भेजने के लिए किया जाता है। तो बीसीसी का फुल फॉर्म होता है आपका बेसिक कार्बन कॉपी। चार ऑप्शन है, एक अंधे व्यक्ति, कई लोगों को बिना देर किए उन्हें जानकारी देने प्रेषक के पते पर, कई लोगों को बिना देर किए अन्य प्राप्तकर्ता को जानकारी देने के लिए, उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर है आपका गा, कई लोगों को बिना देर किए अन्य प्राप्तकर्ता को जानकारी देने के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ए एन दी या दिस से रिक्त स्थानों को भरें। Space aeroplane flies in the air. तो एरोप्लेन के साथ क्या आएगा? An. An aeroplane flies in the air. Question number fifteen है, शब्दों के एक समूह जो वाक्य बनाता है परंतु पूरी वाक्य पूरी तरह वाक्य नहीं कहलाता है, है तो उसको हम बोलते हैं लोकोक्ति, जो कहावतें होती हैं वो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, उल्लेखित प्रश्न की प्रतिक्रिया में सही उत्तर चुनिए। When will you see the movie, ये आपका क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा आपको व्हेन विल यू सी, यानी ये फ्यूचर टेंस है, तो आप यहाँ पे जो राइट आंसर है आपका वो होगा at three fifteen P M tomorrow, यानी आने वाले कल, कल को हम तीन पंद्रह पी एम यानी शाम को तीन पंद्रह पे मूवी देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, हमें संचार के समय स्पेस करना चाहिए। ध्यानपूर्वक स्पीकर का नहीं सुनना, स्पीकर का इंटरफेस, ध्यानपूर्वक स्पीकर को सुनना, उपरोक्त सभी। राइट आंसर है आपका ध्यानपूर्वक स्पीकर को सुनना। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सही पूर्व सर्ग चुनिए। The young gentleman is engaged, चार ऑप्शन है स्पेस के बाद Miss Brown, in, with, at, above. तो जो भी इंगेज्ड हुआ अगर वो मिस ब्राउन के साथ, तो वहाँ पे क्या आएगा? With. The young gentleman is engaged with Miss Brown. Question number nineteen, निम्नलिखित में से कौन सा एक गणन संख्या नहीं है? गणन यानी जो गिनती ना की जा सके तो उसको हम बोलते हैं, जैसे बीस, छप्पन और नौ, ये दोनों आप, ये तीनों आप गिन सकते हैं, लेकिन अठारहवीं क्या है? एक स्थान बताता है कि अठारहवें स्थान पे कोई चीज़ है, तो ये आपकी गणन संख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, साइकोलॉजी शब्द में एक खामोश संख्या कौन सा है? तो आपका राइट आंसर है P. Question number twenty one, क्रिया की सही भविष्य काल के साथ रिक्त स्थान को भरें। He space for you at the station, तो यहाँ पे होगा आपका he will wait for you at the station. Question number twenty है, ट्वेंटी टू है, सफलता की कुंजी है। चार ऑप्शन है, प्रतिबद्धता, अनुशासन, कठोर कार्य, उपरोक्त सभी। तो सफलता की कुंजी के लिए सभी आवश्यक हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, एक, एक सामान्य व्यक्ति प्रति मिनट शब्द बोल सकता है। तो जो एक सामान्य व्यक्ति है वो एक मिनट में एक सौ पच्चीस से 125 से 150 शब्द बोल सकता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, शब्द ब्लेंड का समानार्थी है। तो ब्लेंड मीन्स होता है किसी चीज़ को मिक्स करना, तो इसका समानार्थी आपका क्या होगा? मिक्स। क्वेश्चन नंबर 25 है, मुहावरे बोलचाल में स्पेस प्रदान करता है। तो जो मुहावरे होते हैं बोलचाल में अवरोध उत्पन्न करते हैं। ये 25 क्वेश्चन थे आपके जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, 2018 में पूछे भी जा चुके हैं एक बार एग्जाम पेपर में, इस बार भी आ सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको आप लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आपको देखिए यहाँ employability स्किल की playlist दिख रही होगी, जिस पे क्लिक करके आप सारे वीडियो employability स्किल सब्जेक्ट के देख सकते हैं। Thank you.